Good morning class fifth. Okay beta, now we can start a question number Q and question number R, divide sum. Okay, question number Q is fifty-seven lakh twenty-eight thousand six hundred fifteen divided by one thousand three hundred thirty-six. इसके साथ डिवाइड करेंगे हम। Okay, डिविडेंड लिख लिया हमने बीच में fifty seven lakh twenty eight thousand six hundred fifteen और उसको डिवाइड किसके साथ करना है, वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी six के साथ। क्लियर? वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड थर्टी six की multiplication जब टेस्ट होगा तब तो लिखनी पड़ेगी, अदरवाइज़ अभी मत लिखना, ठीक है। अब सिर्फ आप समझ लो। सबसे पहले है कि हमने देखना है कि कितनी टर्म्स लेंगे। अगर वन लेंगे तब भी छोटी होगी, टू लेंगे तब भी छोटी होगी, थ्री लेंगे तब भी छोटी होगी। हम कितनी टर्म्स लेंगे, फोर डिजिट्स लेंगे, क्योंकि इधर क्या है five thousand seven hundred twenty eight और बाहर कितना है one thousand three hundred thirty six. It mean to say that हम ये फोर टर्म्स लेंगे। अब हम देखेंगे कि one thousand three hundred thirty six के टेबल पे क्या five thousand seven hundred twenty eight आता है। अब हम देखेंगे कितना है five thousand seven hundred twenty eight. ये टर्म तो नहीं आती, लेकिन इससे छोटी टर्म कौन सी आ रही है five thousand three hundred forty four. ये आ रही कहाँ पे जाता है, फोर पे। One thousand three hundred thirty six four ज़ा five thousand three hundred forty four. Clear, हमने ये लिख दिया। अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। Eight minus four is four, two में से फोर सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता क्योंकि टू छोटा है, सो इसने इससे बोरो लिया, यहाँ पे हो गया ट्वेल्व, यहाँ पे क्या हो गया सिक्स। ट्वेल्व माइनस फोर कितने होते हैं एट, एंड सिक्स माइनस थ्री कितने होते हैं थ्री। अब थ्री हंड्रेड एटी फोर था, नीचे हम क्या लेके आए सिक्स, क्योंकि three hundred eighty four one thousand three hundred thirty six से छोटा है, तो हम नीचे क्या लेके आए सिक्स। अब हमने देखना है कि क्या इसके टेबल पे three thousand eight hundred forty six आता है one thousand three hundred thirty six के, क्या है यहाँ पे नहीं आता, लेकिन उससे छोटी टर्म कौन सी आ रही है two thousand six hundred seventy two. कहाँ पे, टू पे। One thousand three hundred thirty six two ज़ा two thousand six hundred seventy two. अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, six minus two is four and four में से सेवन सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते, यहाँ पे क्या हो गया fourteen, fourteen minus seven is seven, और यहाँ पे इसने इसको बोरो दिया था, यहाँ पे क्या रह गया seven, seven minus six is one and x three minus two is one. अब हमारे पास टर्म थी one thousand one hundred seventy four, लेकिन वो one thousand three hundred thirty six से छोटी है, तो हम नीचे क्या लेके आएंगे वन। अब हमने देखना है क्या eleven thousand seven hundred forty seven आता है इसके टेबल पे, eleven thousand seven hundred forty seven आता है नहीं, उससे छोटी टर्म कौन सी आ रही है one thousand six hundred eighty eight. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे one thousand six one thousand six hundred eighty eight कहाँ पे जाता है एट पे, यहाँ पे हमने क्या लिख दिया एट। अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, वन में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, यहाँ पे या इलेवन, यहाँ पे क्या हो गया थ्री, इलेवन माइनस एट कितने होते हैं थ्री। अब यहाँ पे थ्री था क्योंकि फोर था ना पहले, थ्री, थ्री में से एट सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते, इसने इससे बोरो लिया, यहाँ पे हो गया थर्टीन, थर्टीन माइनस एट कितने होते हैं फाइव। अब यहाँ पे सिक्स था, सिक्स माइनस सिक्स कितने होते हैं zero, and one minus zero is one, one minus one zero होते वो छोड़ दिया भैया। अब हमारे पास इतनी टर्म थी one thousand fifty three. अब वो भी one thousand three hundred thirty six से छोटी है। अब हम नीचे क्या लेके आएंगे, फाइव। अब हमने देखना है कि क्या one thousand three hundred thirty six के टेबल पे ये टर्म आती है, अगर आती है तो ठीक है, अदरवाइज उससे छोटी टर्म लिखेंगे। वो तो नहीं आती, लेकिन उससे छोटी टर्म कौन सी आती है, nine thousand three hundred fifty two. तो हमने यहाँ पे क्या लिख देना है, nine thousand three hundred fifty two. अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, five minus two is three, three में से फाइव सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते, यहाँ पे क्या हो गया थर्टीन, यहाँ पे क्या हो गया four. Thirteen minus five is eight, four minus three is one, zero में से नाइन अगेन सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकता, तो इसने इससे बोरो लिया, यहाँ पे टेन, यहाँ पे क्या हो गया zero, ten minus nine is one. So your quotient is four thousand two hundred eighty seven and remainder is one thousand one hundred eighty three. Clear? Next R is, next R part है sixty eight lakh seventy two thousand eight hundred seventy nine divide by four thousand thirty five. Okay, इसके साथ डिवाइड करेंगे अब हम। तो अब हमने क्या करना है कि सबसे पहले डिविडेंड बीच में लिखा एंड साथ में क्या बार डिवाइज़र लिख लिया। अब हम देखेंगे कि फोर थाउजेंड थर्टी फाइव को कि, किसके साथ करेंगे। सबसे पहले अगर हम वन टर्म लेते हैं छोटी होगी, टू टर्म्स लेंगे वो भी छोटी होंगी। अब हमने थ्री टर्म्स लेंगे वो भी छोटी होंगी, लेकिन अब हमने कितनी टर्म्स ली, फोर। क्या लिया, six thousand eight hundred seventy two. Clear? अब देखना है क्या, क्या फोर थाउजेंड थर्टी फाइव के टेबल पे six thousand eight hundred seventy two आता है? नहीं, क्या आता है, फोर थाउजेंड थर्टी फाइव। तो यहाँ पे क्या आएगा, फोर थाउजेंड थर्टी फाइव। कहाँ पे आता है, वन पे, तो यहाँ पे आ गया four thousand thirty five. Next two में से फाइव सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते, तो यहाँ पे क्या हो गया ट्वेल्व एंड यहाँ पे क्या हो गया सिक्स। ट्वेल्व माइनस फाइव कितने, seven, six minus three is three, eight minus zero is eight, six minus four is two. तो आपके पास है two thousand, two thousand, sorry, two hundred eighty three, sorry, two thousand eight hundred thirty seven था। अब क्या है कि ये भी छोटी उससे टर्म, अब हम नीचे क्या लेके आएंगे एट, मतलब आपके पास टर्म बन गई twenty eight thousand three hundred seventy eight. अब देखना है कि क्या ये four thousand three hundred, four thousand thirty five के टेबल पे आती है? नहीं, ये नहीं आती, लेकिन उससे छोटी टर्म कौन सी आती है, twenty eight thousand two hundred forty five, वो हम यहाँ पे लिख देंगे। कहाँ पे आती है, सेवन पे, सेवन पे आती है, यहाँ पे लिख लिया सेवन, तो यहाँ पे आ गई twenty eight thousand two hundred forty five. अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, eight minus five is three, seven minus four is three, three minus two is one. आपके पास टर्म है वन हंड्रेड थर्टी थ्री, ये छोटी है फोर थाउजेंड थर्टी फाइव से। अब हम नीचे लेके आए सेवन, तो हमारे पास टर्म बन गई one thousand three hundred thirty seven. अब देखो ये फिर अगेन उससे छोटी है फोर थाउजेंड थर्टी फाइव से, तो हम नीचे क्या लेके आए फिर नाइन। देखो अब हमने कितनी टर्म्स नीचे लेके आए हैं, टू टर्म्स। जब हम कंटिन्यूसली टू टर्म्स नीचे लेके आते हैं तो यहाँ पे क्या लगते हैं, सॉरी एक ज़ीरो लगना था, क्या लगता है यहाँ पे? One zero. Clear? जब हम कंटिन्यूसली टू टर्म्स नीचे लेके आते हैं तो यहाँ पे क्या लग जाता है? ज़ीरो। ठीक है, अब देखना है कि क्या 4035 के टेबल पे 13,379 आता है? नहीं, क्या आता है उससे छोटी टर्म? 12,105। कहाँ पे आता है? 3 पे। यहाँ पे लिखेंगे 3 और यहाँ पे आएगा 12,105। अब हमने सब्ट्रैक्ट करना है। Nine minus five is four, seven minus zero is seven, three minus one is two, three minus two is one. So आपके पास वन माइनस वन कितना हो गया? ज़ीरो। तो क्वेश्चन कितना आया? 1703 एंड रिमाइंडर कितना आया? 1274। क्लियर? अब आपके डिवाइड के सम खत्म हो चुके हैं। अब है प्रॉब्लम सॉल्व सम। जितने भी सम है फोर फोर सम करके प्रैक्टिस करते जाना। ओके, नेक्स्ट आपकी प्रॉब्लम सम की फर्स्ट स्टेटमेंट है the cost of 217 shirt is 3,35,232, find the cost of one shirt. कहते हैं कि 216 शर्ट्स कितने की हैं? 3,35,235 की। कहते हैं बताओ एक शर्ट कितने की होगी। अब देखो ज़्यादा की गिवन है, एक की फाइंड आउट करनी है तो क्या करोगे? डिवाइड। क्लियर? पता है ना कि जब आपको एक चीज़ की गिवन हो और ज़्यादा की फाइंड आउट करनी हो तब आप क्या करते हो? मल्टीप्लाई। लेकिन यहाँ पे ज़्यादा की गिवन है, आपने एक का फाइंड आउट करना है तो क्या करोगे? Divide. Okay, let's see. Okay, next question number 2 is cost of 216 shirt. 216 shirt की कॉस्ट कितनी है? 3,35,232। आपने कॉस्ट कितने की फाइंड आउट करनी है शर्ट की? वन की। वन की फाइंड आउट करेंगे तो हमने three lakh thirty five, three lakh thirty five thousand two hundred thirty two को किसके साथ डिवाइड कर देना है? 216 के साथ। क्लियर? 216 के साथ डिवाइड करना है। डिवाइड करेंगे अब हम 2, पहले हमने देखना है कि हम कितने डिजर्ट अंदर वाले कितने डिजर्ट लेंगे। 1 छोटा है, 2 भी छोटा है, कितनी टर्म्स लेंगे? 3। कि देखना है कि 216 के टेबल पे 335 आता है, देखो आता है नहीं, उससे छोटी टर्म कौन सी आ रही है? 216। कहाँ पे जा रही है? 1 पे। 216 वन ज़ा 216। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, 5 छोटा है, इसने इससे बोरो लिया, यहाँ पे 15, यहाँ पे हो गया 2। 15 माइनस 6 कितना होता है? 9। 2 माइनस 1 कितना होता है? 1। 3 माइनस 2 कितना होता है? 1। आपके पास टर्म आई इतनी 119, ये छोटी है 216 से हम नीचे क्या लेके आएंगे? 2। अब आपके पास कितनी टर्म हो गई? 1192। अब हम देखेंगे कि क्या 216 के टेबल पे ये वाली टर्म आती है 1192।
नो, क्या आती है? 1018। कहाँ पे आ रही है? 5 पे। क्लियर? 216 फाइव ज़ा 1080। क्लियर? अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, 2 माइनस 0 इज़ 2, 9 माइनस 8 इज़ 1, 1 माइनस 0 इज़ 1, 1 माइनस 1 0, वो मैंने छोड़ दिया अभी। अभी आपके पास टर्म आई थी 112, 112 आई। अब वो छोटी है 216 से, तो नीचे क्या लेके आए? 3। अब आपके पास टर्म है 1123। अब देखो कि क्या वो 216 के टेबल पे आती है? नहीं, उससे बड़ी टर्म है 1296 एंड छोटी है 1080। तो हम ये वाली टर्म लिखेंगे अगेन, यहाँ पे आ गई अगेन 1080, कहाँ पे? 5 पे। अगेन सब्ट्रैक्ट करेंगे, 3 माइनस 0 इज़ 3, 2 में से 8 सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकते, इसने इससे बोरो लिया 12, 12 माइनस 8 इज़ 4, यहाँ पे क्या हो गया 0, तो 0 माइनस 0 0 होना था, 0 माइनस 0 0 होना था, वो मैंने छोड़ दिया। यहाँ पे है 432। अब देखोगे क्या 216 के टेबल पे 432 आता है? देखो आ रहा है, कहाँ पे? 2 पे। 432 कहाँ पे आता है? 216 को अगर हम 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो 216 टू ज़ा 432। अब आपके पास रिमाइंडर क्या आएगा? 0, क्योंकि फुली चला गया वो, ठीक है। तो आपके पास जो क्वोशंट आया है, it mean to say that this is the cost of your one shirt. तो एक शर्ट कितने की आई? 1552 की। तो 216 शर्ट की कॉस्ट गिवन थी, हमने वन शर्ट जो है कितने की आई वो फाइंड आउट करना था, तो इसके साथ इसको डिवाइड किया तो आपके पास कितने कॉस्ट आई है वन शर्ट की? 1552। क्लियर? नेक्स्ट हम कल करेंगे। Okay, thank you so much, have a nice day.